गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसा कि आपका class twelfth geography exam जो है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी को शेड्यूल्ड है तो I hope कि आप सब तैयारी कर रहे होंगे। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपसे class 12th का जो geography syllabus है वो डिस्कस कर रही हूँ और आपका एक तरह से पूरा रिवीजन जो है तो वो इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूँगी। तो आ, जो class 12th geography का जो सिलेबस है उसमें जो सबसे पहले सबसे पहली बुक जो है फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन geography यानी कि मानव भूगोल के मूल सिद्धांत, तो उसमें जो सबसे पहला हमारा चैप्टर है वो है ह्यूमन geography. और इसमें आपके जो मेन टॉपिक्स हैं जो कि आप सबको जिसके बारे में पता होना चाहिए, तो सबसे पहला है define the term human geography. तो यानी कि सबसे पहले तो सभी बच्चों को जो है वो मानव भूगोल की परिभाषा, एक या दो परिभाषाएँ जो हैं वो अच्छे से लर्न करनी है। तो इसमें आप फ्रेडरिक रेटजेल या एल एन सी सैम्पल, किसी की भी अच्छे से बहुत अच्छी अच्छी डेफिनेशंस हैं, उनमें से कोई भी जो आपको ठीक लगती है उसको लर्न कर सकते हैं। तो जैसे कि फ्रेडरिक रेटजेल की है कि मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। तो इस तरह से कोई भी डेफिनेशन आप इसको लर्न कर लीजिए। तो हर बच्चा जो है, हर बच्चे को डेफिनेशन ज़रूर आनी चाहिए ह्यूमन geography की। उसके बाद सेकंड जो टॉपिक है वो है elucidate the interdependence between nature and human beings. तो यहाँ पे आपको मतलब एक्सप्लेन करना है इंटरडिपेंडेंस, एक दूसरे पे आश्रित, जैसे मानव और प्रकृति एक दूसरे पे क्या है, इंटरडिपेंडेंट हैं, दोनों एक दूसरे पर आश्रित हैं, तो उस उसी का एक्सप्लेनेशन आपको देना है। तो आपका आपकी जो एनसीईआरटी बुक है उसमें बहुत अच्छे से आपको ये मिल जाएगा। तो इसके इस टॉपिक के अंडर ही आपका सब ये मानव का प्रकृतिकरण, प्रकृति का मानवीकरण, वो सब इसमें आएगा और बहुत अच्छे से इसको आपको करना है, क्योंकि तीन नंबर के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें ये इसका काफ़ी चांसेस हैं कि इसमें से आ जाता है आपका एक क्वेश्चन। उसके बाद है state the fields and sub fields of human geography and its relation with other branches of social sciences. तो इसमें आपको मानव भूगोल के जो फील्ड्स हैं, क्षेत्र हैं, वो बताने हैं। तो मानव भूगोल के ये आपके एनसीईआरटी बुक में भी है। और हाँ, यहाँ पे मैं सभी बच्चों को ये बता दूँ कि आप एनसीईआरटी बुक जो है उसको ज़रूर कंसल्ट करें, उसमें आपका पूरा सिलेबस है।
तो मानव भूगोल के जो क्षेत्र हैं वो हैं जैसे सामाजिक भूगोल, नगरीय भूगोल, राजनीतिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, ये सब जो हैं आपके मानव भूगोल के क्षेत्र हैं। और उसके जो उप क्षेत्र यानी सब फील्ड्स जो हैं वो कैसे हैं, जैसे कि आर्थिक भूगोल में जैसे संसाधन भूगोल, कृषि भूगोल, उप उद्योग भूगोल। तो आपका जो ये एनसीईआरटी बुक में पेज नंबर सिक्स है उसमें पूरा टेबल गिवन है इसका, तो उसमें आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है जो नेक्स्ट टॉपिक है differentiate between environmental determinism and possibilism, यानी कि पर्यावरणीय निश्चयवाद या नियतिवाद, कुछ भी कह लीजिए इसको आप। तो इसमें और संभववाद में अंतर, तो अंतर आप तभी स्पष्ट कर पाएंगे जब आपको दोनों का कंसेप्ट क्लियर होगा कि जो पर्यावरणीय निश्चयवाद है उसके अनुसार क्या कहा गया है कि जो मानव की जितनी भी क्रियाएं हैं वो सब क्या हैं, प्रकृति द्वारा प्रभावित हैं, यानी कि प्रकृति ही मानव की क्रियाओं को, मानव के रहन सहन, जीवन, उसके सभी क्रियाकलापों को प्रभावित करती है। और जबकि संभववाद जो है ये इसका बिल्कुल ऑपोजिट है। संभववाद में कहा गया है कि मानव जो है वो अपनी इच्छा से, अपने इच्छा अनुसार जो है प्रकृति में परिवर्तन ला सकता है, या मतलब जो विभिन्न संसाधन जो प्रकृति से हमें मिले हैं तो वो अपने इच्छा से इनमें क्या करता है, इन इनको इनमें परिवर्तन करता है, इनको अपने उपयोग में लाता है। तो यानी कि इसमें मानव शक्ति प्रधान है, मतलब पॉसिबलिज्म यानी कि मानव जो है वो वो अधिक सक्षम है, वो अधिक शक्तिशाली है, ये कहा गया है। तो इस तरह से आप इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। और एक और यहाँ पे ज़रूर कि हर एक विचारधारा से जो एसोसिएटेड नेम्स हैं, जैसे कि पर्यावरणीय निश्चयवाद से के समर्थक जो थे ना, जैसे Frederick Ratzel, Allan C Semple ऐसे, और संभववाद के हैं विडाल डी ब्लाश। तो इस तरह से आप सभी थॉट से रिलेटेड जो हैं मतलब उस कुछ नेम्स जो हैं वो भी लर्न करेंगे। Next is explain neo determinism with examples from real life. तो इसमें आपको नियो डिटर्मिनिज्म यानी कि नव निश्चयवाद, इसके बारे में ये जो थर्ड थॉट है हमारा, तो इसको आप करेंगे, और जो कि एक मध्य मार्ग है और जिसको रुको और जाओ निश्चयवाद भी कहा जाता है। और इसके मतलब रियल लाइफ एग्जाम्पल्स जो हैं आपके एनसीईआरटी बुक में बहुत अच्छे से दिए हुए हैं, तो इसका भी आप आ, मतलब अच्छे से इसको स्टडी कर लेंगे। तो ये था आपका चैप्टर नंबर वन। उसके बाद है Chapter number two, the world population. तो वर्ल्ड पॉपुलेशन में जो आपके आ, मतलब बहुत इम्पोर्टेंट है ये chapter, specially for essay types, जो पाँच नंबर वाले क्वेश्चंस हैं वो सब आ, मतलब उनमें से इस चैप्टर में से आते हैं। तो इस चैप्टर के जो मेन टॉपिक्स हैं उसे देखिए ज़रा। सबसे पहला है वर्ल्ड पॉपुलेशन में डेंसिटी, डिस्ट्रीब्यूशन एंड ग्रोथ, यानी कि जनसंख्या का वितरण, जनसंख्या घनत्व और जनसंख्या वृद्धि। तो इसके देखते हैं मेन टॉपिक्स जो हैं। सबसे पहला है calculate density of population, birth rate and death rate. तो इसमें सभी स्टूडेंट्स जो हैं जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व के बारे में, जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले कौन से कारक होते हैं या जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक, तो इसको आप अच्छे से कर लेंगे। और उसके बाद है birth rate and death rate, जन्म दर, मृत्यु दर, इन सब की परिभाषा। Next topic is name and define the component responsible for population change, यानी कि जनसंख्या परिवर्तन जो है उसके जनसंख्या परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, पहले तो इसका, इसकी जो परिभाषा है तो वो आपको अच्छे से करनी है। यानी कि जनसंख्या परिवर्तन यानी किसी निश्चित क्षेत्र में निश्चित अवधि के दौरान वहाँ पे जो जनसंख्या है उसमें जो भी परिवर्तन आया है उसको हम जनसंख्या परिवर्तन कहते हैं, यानी पॉपुलेशन चेंज कहते हैं। और उसके लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, तो उसके लिए जो है जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास, या, यानी कि birth rate, death rate and migration. तो ये तीन फैक्टर्स हैं जो कि पॉपुलेशन चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, तो इनके बाद इनका अच्छे से आप स्टडी करेंगे। Next is understand the stages of population growth in the world using demographic transition theory. तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है आपकी, और, और इसमें आपको जो, जो मतलब ये जो दिया हुआ है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी यानी कि जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत, तो इसकी अवस्थाएँ जो हैं यानी प्रथम अवस्था, द्वितीय अवस्था, तृतीय इस अवस्था, इसमें काफ़ी मल्टीपल चॉइस भी लास्ट टाइम तो इसमें से पूछे गए थे, तो इसको सब अच्छे से कर लें। प्रथम अवस्था की क्या-क्या विशेषताएँ हैं, प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है शॉर्ट आंसर्स के लिए स्पेशली कि प्रथम अवस्था के मुख्य विशेषताएँ बताइए। तो प्रथम अवस्था यानी कि उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर, जहाँ पे कि जो कि पिछड़े देशों में ये प्रथम अवस्था जो है ये पिछड़े देशों में पाई जाती है और यहाँ पे मतलब शिक्षा का प्रचार प्रसार नहीं है और जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वो नहीं हैं, तो इस तरह से ये प्रथम अवस्था का के सूचक हैं। उसके बाद द्वितीय अवस्था जो है वो है उच्च जन्म दर और कंट्रोल्ड या फिर निम्न मृत्यु दर। तो ये जो है ये विकासशील देश जो हैं इनका मतलब इनका यहाँ पे जो है द्वितीय अवस्था है पाई जाती है, जहाँ पे कि शिक्षा में कुछ सुधार किया गया है, स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार किया गया है, जिससे कि मृत्यु दर में कमी आई है। तो इस तरह से जो विकासशील देश हैं वहाँ पे द्वितीय अवस्था। और उसके बाद जो लास्ट है तृतीय अवस्था वो है विकसित देशों की, यानी कि जहाँ पे जन्म दर भी निम्न है और मृत्यु दर भी निम्न है। और इसके साथ साथ यहाँ पे जागरूक समाज, शिक्षित समाज, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ, ये सब जो हैं ये यहाँ का सूचक हैं। उसके बाद है suggest measures to control population growth. हाँ, ये भी एक बहुत छोटा सा टॉपिक है, आपके एनसीईआरटी बुक में भी आपको मिल जाएगा कि जनसंख्या नियंत्रण के जो उपाय हैं। तो इसमें उपाय में सबसे पहला जो है परिवार नियोजन के कार्यक्रम, दूसरा है कि आ, मतलब लोगों को जागरूक करना, लोगों की जागरूकता, जन अभियान, और तीसरा हम देंगे जैसे कि स्वास्थ्य का बेहतर ध्यान, महिलाओं के स्वास्थ्य पर ध्यान अधिक देने से भी इस पर इसको हम नियंत्रित कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है ये आपका नेक्स्ट जो है आपका डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स. इसमें कुछ टर्म्स हैं आपकी, growth of population, natural growth of population, positive growth of population and negative growth of population. तो ये आपको इसी में ही, इसी टॉपिक में ही मिल जाएगा जनसंख्या परिवर्तन में कि जो धनात्मक वृद्धि क्या होती है, ऋणात्मक वृद्धि क्या होती है। तो ये सब जो है ये आप इनको एक बार अच्छे से इनको देख लेंगे कि इनके बारे में आपको जानकारी होनी ही चाहिए। इसके बाद हम नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट। तो मानव विकास जो है इसके मुख्य जो टॉपिक्स हैं वो इस तरह से है। सबसे पहला है differentiate between growth and development, यानी कि वृद्धि और विकास में क्या अंतर है। तो जो वृद्धि है यानी कि जो ग्रोथ है, ग्रोथ इज़ क्वांटिटेटिव यानी मात्रात्मक है, where as development is qualitative यानी कि जो विकास होता है वो क्या होता है, गुणात्मक होता है। तो इस तरह से, और जो ग्रोथ है it may have a positive और अ नेगेटिव साइन, यानी कि ये धनात्मक भी हो सकती है, ऋणात्मक भी हो सकती है, लेकिन जो विकास है इट इज़ ऑलवेज पॉजिटिव, यानी कि ये हमेशा जो होगा धनात्मक होगा। तो इस तरह से इसका जो डिफरेंस है ये आपने करना है। नेक्स्ट है explain the three basic indicators of human development and measure the level of human development. तो यानी कि जो मानव विकास के सूचक हैं, तो तीन बेसिक जो उसके इंडिकेटर्स या उसके जो सूचक हैं वो क्या-क्या हैं, तो वो हैं, एक है लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी कि जीवन प्रत्याशा, दूसरा है एजुकेशन यानी कि शिक्षा, और तीसरा है पर कैपिटा इनकम यानी कि प्रति व्यक्ति आय। तो ये जो तीन हैं ये मानव विकास के क्या हैं, सूचक, इंडिकेटर्स हैं ये। उसके बाद नेक्स्ट है describe human development index published by UNDP. तो यहाँ पे आपको मानव विकास सूचकांक की जो जानकारी है उसकी मुख्य, उसके मुख्य जो पॉइंट्स, मेन बिंदु जो हैं वो आपको यहाँ पे पता होने चाहिए कि मानव विकास सूचकांक मानव विकास का मापक है, इसका वैल्यू, इसकी जो वैल्यू है वो ज़ीरो से एक के मध्य होती है। ये सब जो है ये आपको इसमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा topic compare HDI with human poverty index. तो एचडीआई तो आप सब जानते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स यानी कि मानव विकास सूचकांक, जबकि दूसरा जो है ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स यानी कि मानव गरीबी सूचकांक। तो गरीबी सूचकांक में जो है वो क्या होता है कि प्रौढ़ निरक्षरता दर और जो जल तक जिनकी पहुंच नहीं रखने वाले लोगों की संख्या या कम वजन वाले बच्चों की संख्या, ये सब इसमें शामिल होता है। तो इसको बोलते हैं poverty in human poverty index. तो ये दोनों का कंपैरिजन आपको करना आना चाहिए कि मानव विकास सूचकांक क्या होता है और गरीबी सूचकांक क्या होता है। Next is next topic, explain the key pillars of human development with example. तो की पिलर्स जो हैं यानी कि मानव विकास के जो स्तंभ हैं, तो मानव विकास के चार जो मुख्य स्तंभ हैं वो क्या-क्या हैं, वो हैं सबसे पहला है समता यानी कि इक्विटी, दूसरा है उत्पादकता यानी कि प्रोडक्टिविटी, थर्ड इज़ सतत पोषणीय विकास sustainability, and the last one fourth is सशक्तिकरण यानी कि एम्पावरमेंट। तो इन सबको आपने बहुत अच्छे से, क्योंकि ये मल्टीपल चॉइस में भी पूछा जाता है और इनका शॉर्ट आंसर्स में भी इस, इसमें से पूछा जाता है। जैसे लास्ट टाइम भी आया था कि राइट टू और थ्री फीचर्स ऑफ इक्विटी, यानी समता के दो तीन विशेषताएँ बताओ या फिर सशक्तिकरण की विशेषताएँ बताओ। तो इस तरह से शॉर्ट आंसर्स में अलग-अलग से सेपरेटली भी पूछा जाता है इसमें से। उसके बाद है next compare income approach, welfare approach, basic need approach, capability approach to understand the concept of human development. तो यहाँ पे आपको जो है अप्रोचेज ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट यानी कि मानव विकास के जो उपागम हैं, तो इसमें आय उपागम, कल्याण उपागम, आधारभूत आवश्यकता उपागम और क्षमता उपागम, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट है to categorize countries on the basis of their HDI and explain their characteristics. तो आ, मतलब आपको उसका कैटेगरीज बनानी है एचडीआई के बेसिस पे कंट्रीज़ की। तो क्या होगा, उच्च सूचकांक वाले देश, मध्यम सूचकांक वाले देश और निम्न सूचकांक वाले देश, और उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स भी। उच्च सूचकांक वाले देश में कैसा होगा, उच्च सूचकांक वाले देशों में उच्च जन्म दर होगी, उच्च मृत्यु दर होगी, वहाँ पे शिक्षा का अभाव होगा, स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव होगा, ठीक है, पिछड़े देश इस कैटेगरी में आएँगे, ठीक है। और जो मध्यम सूचकांक हैं उसमें विकासशील देश आएँगे, जहाँ पे कि उच्च जन्म दर है लेकिन घटी हुई मृत्यु दर है, यहाँ पे शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जा रहा है, स्वास्थ्य सुविधाएँ बेहतर की जा रही हैं, तो इस तरह से ये जो है विकासशील देश इस कैटेगरी में आएँगे। और थर्ड वन इज़ उच्च सूचकांक वाले देश, जिसमें कि जो विकसित देश होते हैं, जहाँ पे कि निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर होती है, शिक्षा का अच्छा से प्रचार प्रसार होता है, जागरूक समाज होता है और रोज़गार के साधन और इसके साथ साथ अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ, ये सब होता है। तो इस तरह से उनके कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं आपको करने हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है, नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है primary activities यानी कि प्राथमिक क्रियाएँ।
तो प्राथमिक क्रियाएँ जो है ये short as well as long दोनों के लिए ही काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है। तो इसमें देखिए सबसे पहला टॉपिक है डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स। आपको इन टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यानी कि आर्थिक क्रियाएँ, primary activities यानी कि प्राथमिक क्रियाएँ, रेड कॉलर वर्कर्स तो जो प्राथमिक क्रिया, क्रिया करते हैं उनको रेड कॉलर वर्कर्स या लाल कॉलर श्रमिक कहा जाता है। और उसके बाद है पेस्टोरल नोमेडिज्म यानी कि चलवासी पशुचारण। तो ये सब जो हैं आपको इसमें अच्छे से करने हैं। Next is explain food gathering as an economic activity. तो फूड गैदरिंग होता है भोजन संग्रह यानी कि वनों से भोजन इकट्ठा करना। भोजन के साथ, भोजन का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ भोजन, क्योंकि आज के समय में ये एक्ट, ये क्योंकि ये तो बहुत पुरानी एक्टिविटी है ना, आज के समय में तो बहुत कम ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे कि ये ऐस, इस तरह की एक्टिविटी की जा रही है। लेकिन अब इससे हम इसका व्यापक मीनिंग ऐसे भी लेते हैं कि वनों से चाहे हम चारा ले रहे हैं, चाहे हम वनों से औषधियाँ ले रहे हैं या कोई ऐसी वस्तुएँ ले रहे हैं जो कि हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं, तो दैट इज़ कॉल्ड गैदरिंग. और इसमें क्वेश्चन भी इस तरह से कि it is going commercial nowadays, आजकल के समय में इसको, इसका व्यापारीकरण हो रहा है, अपने कमेंट दीजिए। तो इस तरह से तो आपको टॉपिक तो ये समझ में आ गया होगा कि फूड गैदरिंग यानी कि भोजन, वनों से जो जो भी हमारे यूज़फुल पदार्थ हैं उनको हम इकट्ठा करना, दिस इज़ कॉल्ड गैदरिंग. और ये एक आ, मतलब एक बहुत आज के समय में ग्रोइंग, ग्रोइंग वो है, ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्योंकि बहुत कई जगह पे तो बैंड भी है जो रिस्ट्रिक्टेड एरियाज़ हैं, तो इसके बारे में आप को बुक में अच्छे से मिल जाएगा economic activity. Next is distinguish between pastoral nomadism and commercial livestock rearing. बहुत इंपॉर्टेंट है cbse के अकॉर्डिंग ये वाला टॉपिक, क्योंकि चलवासी पशुचारण और वाणिज्य पशुधन दोनों के, दोनों के अगर आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पता है तो वही उनका डिफरेंस है। ठीक है, जो पेस्टोरल नोमेडिज्म है वो पारंपरिक ढंग से होता है, इसमें पशु, अनेक पशु एक साथ रखे जाते हैं और ये आ, मतलब स्थान का स्थानांतरण भी करते हैं, और जिसमें ऋतु प्रवास जिसे बोला जाता है। और इसके ऑपोजिट जो कमर्शियल लाइव स्टॉक रियरिंग है, ये मतलब इसमें एक ही पशु पालन, एक ही पशु पालन पर ध्यान दिया जाता है, यानी एक ही प्रकार का पशु पाला जाता है मतलब। और इसके साथ साथ ये जो है बड़े ही टेक्निकल वे में, बड़े वैज्ञानिक ढंग से ये किया जाता है। और इसमें आ, मतलब अधिक मतलब अधिक प्रॉफिट के लिए जो है पशु अच्छी नस्ल और इन सब चीज़ों पे एनिमल हस्बेंड्री वगैरह इन सब चीज़ों पर बहुत ध्यान दिया जाता है। तो इस तरह से ये वाला काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है according to CBSE. Next is differentiate between primitive subsistence and intensive subsistence farming. तो ये भी यानी कि गहन कृषि, जीवन निर्वाह कृषि और जो है जीव गहन जीवन निर्वाह कृषि, इन दोनों में जो अंतर है ये आपको करना है। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस यानी कि आदिकालीन निर्वाह कृषि और जो दूसरी है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग यानी कि गहन निर्वाह कृषि, तो दोनों का जो अंतर है ये आपको करना है। Next is describe the characteristic features of plantation agriculture as a type of commercial farming. तो प्लांटेशन एग्रीकल्चर यानी कि रोपण कृषि या बागाती कृषि, तो इसके मेन इसके मेन फीचर्स आपको पता है। एक्चुअली cbse में क्या है बच्चों, जब भी आप इसको इसकी तैयारी करेंगे तो हर चीज़ के मेन फीचर्स, मेन फीचर्स यानी कि उसके बारे में आपको कंप्लीट पता होना चाहिए। फिर वो चाहे उसके डिफरेंसेस पूछें या उनके चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स यानी उसकी विशेषताएं पूछें, तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे प्लांटेशन एग्रीकल्चर के फीचर्स, तो प्लांटेशन एग्रीकल्चर क्या होती है, एक फसली होती है, सिंगल क्रॉप होती है ये, और इसकी जो मुख्य उपज हैं वो चाय, कॉफ़ी, रबड़, कपा, गन्ना और फल इत्यादि होते हैं। इसमें अधिक पूंजी निवेश होता है, उच्च प्रबंधन और तकनीकी आधार पे किया जाता है। तो ये सब इसके मेन फीचर्स हैं। और विश्व में इसके क्षेत्र जो हैं वो उपनिवेश, इसकी जो शुरुआत है वो यूरोपीय देशों द्वारा की गई अपने उपनिवेश क्षेत्रों में, और इसके मुख्य क्षेत्र जो हैं वो दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका, दक्षिण एशिया, दक्षिण पूर्वी एशिया, ये सब इसके क्षेत्र हैं मुख्य। तो ये आप अच्छे से, और इसको मैप के लिए भी आप देखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है analyse why is there low yield per per acre but high yield per person in areas of extensive grain cultivation. तो सबसे पहले तो एक्सटेंसिव ग्रेन कल्टीवेशन जिसे हम बोलते हैं विस्तृत कृषि, यानी कि जो ऐसे देशों में की जाती है जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बहुत बड़े होते हैं, लेकिन पॉपुलेशन वाइज जहाँ की पॉपुलेशन बहुत कम होती है, ठीक है, तो ऐसे देशों में ये कृषि की जाती है। तो यही इसका आंसर भी है। Why is there low yield per acre but high yield per person in areas. तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे जनसंख्या कम होती है, क्षेत्रफल अधिक होता है, तो इसीलिए वहाँ पे पर पर्सन तो यील्ड बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन पर एकड़ जो उसकी उपज है वो कम होती है। ठीक है, समझ गए होंगे आप। तो नेक्स्ट है, नेक्स्ट टॉपिक है compare and contrast the farming practices in the developed urban areas of the world. तो डेवलप्ड अर्बन एरियाज़ में फार्मिंग प्रैक्टिसेस में आपका आ जाएगा ये सब्ज़ी की जो खेती की जाती है या उद्यान कृषि, ट्रक फार्मिंग जो होती है ये इसमें आती हैं। तो ट्रक फार्मिंग आपको पता होगा जो कि सबर्ब एरियाज़ जो होते हैं, यानी बड़े महानगरों के आसपास के क्षेत्र जो हैं, वहाँ पे ये जो उद्यान कृषि या जो ये ट्रक फार्मिंग है ये की जाती है, ताकि जो शहर में जो भी यहाँ पे सब्जियाँ और फूलों की कृषि अधिक होती है, और ताकि जो सब्जियाँ और फूल जिस जो शहरों की मेन रिक्वायरमेंट है उसको पूरा किया जा सके। तो इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, analyse how the model of kolkhoz introduced in the erstwhile USSR boost agricultural production. तो यहाँ पे कोलखोज, कोलखोज क्या है? कोलखोज जो रूस में आ, की जाने वाली सामूहिक कृषि को कोलखोज कहते हैं। और कोलखोज की मुख्य विशेषताएं क्या हैं कि इसमें जो किसान हैं अपने सभी संसाधन जैसे कि चाहे वो भूमि है, पशु है, तो सब मिलाकर काम करते हैं, तो इसी को सामूहिक कृषि कहा जाता है। तो इसके बारे में आप पढ़ लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है examine the reasons for success of cooperative farming in the European countries. हाँ, यूरोपियन कंट्रीज़ जहाँ पे कि जो कि साम्यवादी विचारधारा से प्रभावित जो देश थे, देश हैं सॉरी, तो वहाँ पर जो है वो कोऑपरेटिव फार्मिंग यानी कि सहकारी कृषि जो है वो की जाती है। तो इसके बारे में आप कर लेंगे। जैसे डेनमार्क, नीदरलैंड वगैरह यहाँ पे सब जो है बेल्जियम, स्वीडन, यहाँ पे सहकारी कृषि जो है वो की जाती है।
Next is differentiate between open cast mining and shaft mining. तो जो खनन, यहाँ पे अब ये खनन का टॉपिक है mining. तो आप जानते ही हैं कि खनन जो है, खनन की दो विधियाँ हैं। तो पहला है ओपन कास्ट mining यानी कि धरातलीय खनन, और दूसरा है अंडरग्राउंड mining या जिसे हम आ, बोलते हैं भूमिगत खनन। तो इस ये जो है इन दोनों के बारे में आपको इन दोनों का डिफरेंस, वही कि दोनों के बारे में पता है तो वही दोनों का डिफरेंस है, ठीक है, कि जो धरातलीय खनन होता है वो क्या होता है और जो भूमिगत खनन होता है वो क्या होता है। Next is discuss how mining can have impact on human and environment. तो हाँ, mining जो है, mining का आ, क्या प्रभाव क्या पड़ता है, या इसमें एक क्वेश्चन और भी बनता है कि mining को प्रभावित करने वाले कारक यानी कि what are the factors that influence mining. तो इसमें फिजिकल फैक्टर्स भी आएंगे, इकोनॉमिक फैक्टर्स भी आएंगे। तो एक ये भी करना है और इसके साथ साथ आपको आ, ये जो खनन है इसका क्या प्रभाव पड़ता है मानव पे और इन्वायरमेंट पे। तो मानव पे तो प्रभाव ये है कि हमें कई बहुमूल्य जो उपयोगी खनिज हैं वो प्राप्त होते हैं जो कि हमारे डे टू डे लाइफ और हमारे उद्योगों के लिए अति आवश्यक हैं, है ना। और जबकि इन्वायरमेंट पे इसका प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ता है। अत्यधिक खनन जो जो हो रहा है तो उसकी वजह से भी कई जो पर्यावरणीय समस्याएं हैं वो उत्पन्न हो जाती हैं। तो ये सब इसके मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव जो हैं वो इफ़ेक्ट्स हैं। उसके बाद हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे आएंगे, Secondary Activities यानी कि द्वितीय क्रियाएं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है cbse के अकॉर्डिंग, जो इसमें से बहुत मतलब चाहे मल्टीपल चॉइस है, शॉर्ट आंसर्स है, लॉन्ग आंसर्स है, हर तरह के आंसर्स जो हैं, क्वेश्चंस जो हैं वो इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। तो Secondary Activities यानी कि द्वितीय क्रियाएं, तो इसका पहला टॉपिक जो है वो है explain key concept such as large scale manufacturing, high technology industries. तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि आ, क्या हैं कंसेप्ट्स। लार्ज स्केल manufacturing यानी कि जिसको कहते हैं बड़े पैमाने के जो बड़े पैमाने पे होने वाले जो भी manufacturing है, विनिर्माण है। और या फिर दूसरा है high tech, high technology industries यानी कि उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग। तो इनकी विशेषताएँ क्या-क्या हैं, तो इनका विशेषताओं में आप इस तरह से दे सकते हैं कि कौशल का विशिष्टीकरण होता है, यंत्रीकरण होता है, प्रौद्योगिक नवाचार और इनका जो आ, मतलब ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो होता है, संगठनात्मक ढांचा और बा, बाकी भौगोलिक जो वितरण या विवरण सॉरी तो या धरातल भी हम कह सकते हैं। तो ये सब जो हैं इसके मुख्य विशेषताएं हैं। तो इसके साथ साथ organisational setup, footloose industries, agri based etcetera. तो मतलब इसमें आपको हर तरह की जो इंडस्ट्रीज़ हैं, स्वच्छंद उद्योग और इसके साथ साथ एग्री बिजनेस यानी कि जो कृषि पर आधारित हैं, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद है next identif identify and explain the factors affecting the location industry. तो यानी कि उद्योगों के स्थानीकरण के कारक, कि किसी भी इंडस्ट्री को सेटअप करने से पहले क्या-क्या फैक्टर्स जो हैं वो हमें ध्यान में रखने पड़ते हैं। तो वो हैं availability of raw material, climate, then electricity, transport, government policies, capital, ये सब मतलब कच्चे माल की सुविधा और जलवायु, साथ साथ में शक्ति संसाधन, परिवहन के साधन, ये सब सहकारी नीतियाँ वगैरह, ये सब जो हैं इसके फैक्टर्स हैं। नेक्स्ट है differentiate between different types of industries on the basis of size, raw material, ownership and output. तो बच्चों इसका बहुत ही आपके बुक में बहुत बढ़िया से एक चार्ट भी बना रखा है एनसीईआरटी बुक में, तो आप उसको देखिए कि आकार के आधार पे जो है उद्योगों का किस तरह से वर्गीकरण किया जाता है। आकार के आधार पे कुटीर उद्योग, छोटे पैमाने के, बड़े पैमाने के, तो हर एक उद्योग के मुख्य विशेषताएं आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि इसमें से भी क्वेश्चन ऐसे आता है कि write some features of cottage industry, write two और three features of large scale industry. तो आपको हर एक इंडस्ट्री जो है उसकी मुख्य तीन चार विशेषताएं आप अपने रफ नोटबुक पे लिख के रखिए कि इस तरह से ही आपको एग्ज़ाम में भी लिखना है।
उसके बाद है differentiate between cottage industry and small scale industry, तो दोनों के बीच में डिफरेंस जो है। Next is explain the importance of high tech industries and reason for them being attracted to the peripheral areas of major metropolitan cities. हम्म, तो ये जो है इसमें है कि importance of high tech industries, जो उच्च प्रौद्योगिकी जो उद्योग हैं उनका इम्पोर्टेंस क्या है। तो वहाँ पे उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग यानी कि जहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलप, डेवलप होता है या और कुछ ऐसे जो, जो भी कंप्यूटर ओरिएंटेड वर्क्स होते हैं ना, वो बच्चों हाई टेक इंडस्ट्रीज़ होती हैं, ठीक है। और, अ, reason for them, uh, being attracted to the peripheral areas of the major metropolitan cities, और जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं यानी महानगर हैं, वो उसके परिधि, परिधि एरिया, अ, मतलब पेरिफेरल एरिया बोला है ना, पेरिफेरल एरिया यानी कि परिधि, यानी कि उसकी बाउंड्री में होते हैं, मेन सिटी के बीच में नहीं होते, थोड़े दूर दूर होते हैं, ठीक है, शहर से थोड़ा बाहर को होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पहली बात तो यह है कि they need, uh, more space, number second is कि क्लीनलीनेस, क्लीन इन्वायरमेंट की ज़रूरत होती है। फिर, अ, हाई टेक इंडस्ट्रीज़ के लिए जो है वो, अ, हाईली स्किल्ड वर्कर्स की ज़रूरत होती है। तो ये सब जो है हम, अ, ये सब रीजंस हैं कि ये जो, अ, शहर से बाहर और प्रॉपर प्लानिंग से ये इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो बन, अ, मतलब इसका जो स्ट्रक्चर है वो बनाया जाता है। तो इसलिए भी ये शहर के भीड़ भाड़ की बजाय जो है पेरिफेरल एरियाज़ में बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है compare large scale industry and modern high tech industries. तो बच्चों ये तो हर एक इंडस्ट्री का जब आप उसके मेन फीचर्स कर लोगे तो उसको डिफ्रेंशिएट करना आसान हो जाता है। Next is understand and analyse the inter relationship between industrial development and standard of living. तो हमें यहाँ पे ये है कंसेप्ट, इस पे बेस पूछा जा सकता है कि inter relationship between industrial development यानी कि औद्योगिक विकास और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जीवन स्तर का कैसे आपस में रिलेशनशिप है। तो जितना इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ज़्यादा होगा तो वहाँ पे जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी क्या होगा, इंक्रीज होगा, वो भी बढ़ेगा।
ठीक है, बेशक कुछ इन्वायरमेंटल इश्यूज हो सकते होते हैं, लेकिन अभी हम उसकी बात उसको हम हाँ मेंशन कर ज़रूर सकते हैं, लेकिन फिर भी मेन जो उसका इसका आउट इसका जो इंटर रिलेशनशिप जो पूछा गया है तो वो यही है कि जहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अच्छा होता है, ज़्यादा होगा, वहाँ पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी अच्छा होगा। क्योंकि आप ये इसका एग्जाम्पल देख लीजिए कि जितने भी विकसित देश हैं वहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बहुत ही बढ़िया है, तो इसलिए वहाँ का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी हाई है। ठीक है, तो इस तरह से आप इसके आंसर्स करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका आपका टॉपिक है, next chapter tertiary and quaternary activities, यानी कि चतुर्थ एवं पंचम क्रियाएं। तो इस इस चैप्टर में से जो है जो मेन टॉपिक्स हैं वो इस तरह से हैं। सबसे पहला टॉपिक है compare and contrast traditional and modern economic activities. तो सबसे पहले तो ट्रेडिशनल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यानी कि पुराने समय में कौन-कौन सी इकोनॉमिक कौन-कौन सी आर्थिक क्रियाएं होती थी, और मॉडर्न इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यानी आज के समय की जो आर्थिक क्रियाएं हैं उनको कंपेयर करना है। उसके बाद सेकंड है students correlate tertiary activities and their role in the economic development of a country. हाँ, कि मतलब जो ये Tertiary activities हैं यानी तृतीयक क्रियाएं जो हैं इनका रोल, तो आपको पता है होगा बच्चों की तृतीय क्रियाओं में सब कुछ यानी एक ड्राइवर से लेकर शॉपकीपर से लेकर डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, जितने भी आपके आसपास ये एक्टिविटीज़ हैं ये सब जो हैं तृतीय क्रियाएं हैं। तो इनका रोल जो है किसी देश के भी आर्थिक विकास में बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो ये यही आपको मतलब जिस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको उस तरह से एक्सप्लेन करना होगा। बस मैं यहाँ पे ये बता रही हूँ कि जो आ, मतलब तृतीय क्रियाएं हैं, क्योंकि तृतीय क्रियाएं यानी कि एक छोटे से छोटा काम, इवन ऑटो ड्राइवर, एक शॉपकीपर, एक आ, मतलब ड्राइवर, बस ड्राइवर से लेकर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, एडवोकेट्स, जितने भी एक्टिविटीज़ हैं ये सब तृतीय क्रियाएं हैं। तो इनका किसी भी देश के जो आर्थिक विकास है उसमें एक बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि पूरा सोसाइटी में मेनली यही सबसे बड़ा वर्ग, सबसे बड़ा तो नहीं कह सकते पर काफ़ी बड़ा वर्ग है जो कि मतलब देश के आर्थिक विकास में कंट्रीब्यूट कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है Describe different types of tertiary activities. तो different types of tertiary activities में पहले तो Tertiary_activities को क्लासीफाई करेंगे तो उसमें क्या क्या आएगा, उसमें आएगा एक व्यापार आ जाएगा, एक परिवहन, एक संचार और एक सेवाएँ। तो इन सब के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। Next is discuss different types of trading centres found in rural and urban areas and their role played by them in local economy. तो व्यापारिक केंद्र क्या क्या होते हैं? एक होता है रूरल मार्केटिंग सेंटर, जिसे हम बोलते हैं ग्रामीण विपणन केंद्र, जहाँ पे कि ग्रामीण क्षेत्र या उसके आसपास के कई गाँवों की जो छोटी मोटी ज़रूरतें हैं जहाँ से पूरी होती हैं। और इसके ऑपोजिट जो नगरों में है वो है नगरीय विपणन केंद्र, जो कि मतलब विशिष्टीकृत बाज़ार होता है और इसमें मतलब आपको इस मतलब ये कंपैरेटिवली ग्रामीण विपणन केंद्र से काफ़ी बड़ी होती है और यहाँ पे आपको हर तरह की जो है वस्तुओं और सेवाएँ जो हैं आपको यहाँ पे मिल जाएँगी। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है describe quinary activities and its role in advanced economies. तो क्विनरी एक्टिविटीज़ यानी कि पंचम क्रियाएँ क्या होती हैं, तो ये विशिष्टतम सेवाएँ हैं, यानी कि सेवाओं का सबसे उच्चतम स्तर है। और इसका रोल, इसका क्या वो है, तो इसमें जो पंचम क्रियाएँ हैं इनको गोल्डन कॉलर कहा जाता है। और ये भी आप जानते हैं कि ये जो क्रियाएँ हैं इनमें आ, मतलब कि जो आंकड़ों की व्याख्या करते हैं और जो नीति निर्धारक जो भी आ, मतलब अनुसंधान और ये जो परामर्शदाता, ये सब इस कैटेगरी में आते हैं। तो आप देख लीजिए कि उनका क्या रोल है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में। तो इनका भी अपना बहुत बड़ा, क्योंकि जो बाकी जो नीचे की जितनी भी सेवाएँ हैं, जो थर्ड एंड फोर्थ हैं, उनको फिफ्थ जो पंचम क्रिया जो है वो ही उनको भी डायरेक्ट कर रहे हैं। मतलब कि जो पंचम क्रिया कर रहे हैं या जो पंचम क्रियाओं में संलग्न हैं वो सब जो हैं वो द्वितीय तृतीय वो सभी क्रियाओं को एक तरह से हैंडल कर रहे हैं। तो इसलिए जो है उनका सबसे मेजर, सबसे सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक रोल जो होता है देश की इकोनॉमी में या देश की अर्थव्यवस्था में वो पंचम क्रियाओं का होता है। ठीक है, क्योंकि उनका स्तर बहुत ऊँचा हो, बड़ा होता है, तो इसलिए उनका मतलब सर्विस एरिया भी उतना ही बड़ा होता है। ठीक है, next discuss how tertiary, quaternary and quinary activities have replaced jobs in primary and secondary sector.
तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस तरह से जो ये टर्शरी सेक्टर है, क्वाटरनरी या मतलब जो सेवा सेक्टर है जो, उसने किस तरह से जो है वो द्वितीयक, तृतीयक, सॉरी प्राथमिक और द्वितीयक क्रियाकलापों को रिप्लेस कर दिया है। मतलब अब जो है हर कोई जो है वो तृतीय मतलब सेवा सेक्टर में आना चाहता है। तो यहाँ पे आपको उसके रीजंस, उसके एक्सप्लेनेशन यहाँ पे देना है। Next is define the following terms. इसमें सबसे पहले है बीपीओ और आउटसोर्सिंग और केपीओ। तो ये आपको जो है आपका जो आउटसोर्सिंग टॉपिक है उसमें ये मिल जाएगा। तो आउटसोर्सिंग यानी कि जिसे हम बाह्य स्रोतन भी कहते हैं, यानी कि ठेका देना, जिसमें कि हम काम को जैसे बाहर भेजना, जिससे कि दक्षता में सुधार आए और लागत में कमी आए। तो जैसे ये कॉल सेंटर्स और ये सब जो नए इसके वो हैं, तो इसमें जो है बीपीओ यानी कि बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग और केपीओ यानी कि नॉलेज प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग। तो इसके बारे में आपको ये सब जो है आउटसोर्सिंग वाला जो टॉपिक है उसमें आपको ये मिल जाएगा। तो कुल मिला के जो बाह्य स्रोतन के लिए जो कई देशों में जो ये बीपीओज़ और केपीओज़ की जो स्थापना की गई है, इससे जो है मतलब कॉल सेंटर्स की संख्या बढ़ गई है। यानी कि अपना काम जो है जिन देशों में जैसे जनसंख्या कम है तो और मतलब वहाँ पे अगर हम किसी भी चीज़ के लिए अपॉइंट करेंगे तो बहुत उसमें खर्चा ज़्यादा होता है। तो इसीलिए जो काम है वो दूसरे देश जो कि जहाँ पे जैसे भारत जैसा देश है जहाँ पे कि पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन क्या है कि एम्प्लॉयमेंट की कमी है, तो ऐसे जगह पे मतलब आप वो काम भेज देते हैं तो वो काम बहुत आसानी से हो कंप्लीट किया जाता है और कम रेट्स पे। तो यही इसका मेन जो ऑब्जेक्टिव है आउटसोर्सिंग का, वो यही है। तो इस तरह से आपका ये जो चैप्टर है, इसका एक लास्ट जो टॉपिक है departmental store, chain store, wholesale trading, हाँ इसके बारे में भी कि फुटकर व्यापार और ये जो थोक व्यापार ये क्या होता है, तो इसके बारे में भी आपको इस चैप्टर में करना पड़ेगा।
चलिए उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, तो परिवहन और संचार। तो इसके जो मेन टॉपिक्स हैं वो है compare and contrast various modes of transport, जिसमें कि मतलब जो परिवहन के अलग-अलग साधन हैं उनको आपको कंपैरिजन कि कौन सा अच्छा है, किसके क्या लाभ हैं, क्या हानि, इस तरह से ये आपको इसके लिए करना है। Next is explain the relationship of transport and communication network to economic development of a region. किसी भी क्षेत्र में अगर आर्थिक विकास चाहिए तो वहाँ पे मतलब जो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन नेटवर्क है वो अच्छा होना चाहिए। मतलब उसका क्या रिलेशनशिप पूछा गया है, तो आपको ये एक्सप्लेन करना है कि जहाँ पे ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन अच्छा होगा वहाँ पे जो है वो आर्थिक विकास भी अच्छा होगा, क्योंकि आर्थिक विकास के लिए पूरा हर चीज़ की मोबिलिटी के लिए जो है वो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन यानी कि परिवहन और संचार का होना बहुत ज़रूरी है। तो इसी को ही एक्सप्लेन करना है आपको। Next is describe the major highways and major rail networks of different countries. तो यहाँ पे आपको जो विभिन्न देशों के जो मुख्य रेल मार्ग, पार महाद्वीपीय रेल मार्ग जो हैं वो आपको करने हैं। और आपके जो ये एनसीईआरटी बुक में पार साइबेरियन रेल मार्ग है और पार कैनेडियन और इस तरह से ओरिएंटल एक्सप्रेस, ये सब जो हैं आप इनको अच्छे से और विद मैप, क्योंकि इसमें एक जो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन आता है जिसमें कि आपको मैप गिवन होगा किसी भी रेल मार्ग का या वाटरवेज का। जैसे इसमें आपके इसी चैप्टर में स्वेज नहर और पानामा नहर का भी है, तो उसमें आपको मतलब उनका जो वो है मैप वो अच्छे से स्टडी करना है। और उसमें कई बार एंड्स पूछे जाते हैं, आपको रिकॉग्नाइज, आपको पहचानना होता है कि ये कौन सा रेल मार्ग है। तो जब तक आपको उसके आ, मतलब कुछ मेन जो स्टेशंस हैं और वो नहीं पता होंगे तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे, तो इसलिए इन मैप्स को ज़रा अच्छे से आप स्टडी करेंगे। Discuss the location and economic significance of Trans Siberian Railways, Trans Canadian, the Union and the Pacific Railways and Trans Australian Railway. तो ये सभी जो रेलवेज़ हैं अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में, इनके सबके मतलब आपको लोकेशन कि कहाँ है ये और इनका जो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस यानी आर्थिक महत्व, यानी कि जैसे पार महाद्वीपीय रेल पार साइबेरियन है तो वो रशिया के लिए किस तरह से आ, मतलब वहाँ के इकोनॉमी में इकोनॉमिक कंडीशंस कैसे इम्प्रूव करती है या वहाँ की अर्थव्यवस्था कैसे उस पर निर्भर करती है। फिर पार कैनेडियन है तो वो कनाडा में किस तरह से उसका आर्थिक महत्व है। तो इस तरह से ये सब का आपको करना है। Then describe the location and economic importance of the major sea sea routes of the world. तो जो आ, मतलब मेजर सी रूट्स हैं, ठीक है, इसमें आपको आपकी एनसीईआरटी बुक में पूरा कई रूट्स भी गिवन हैं, तो इनको आप अच्छे से करेंगे। और जैसे नॉर्थ अटलांटिक जो सी रूट है, the busiest sea route in the world, तो इसके बारे में, फिर मेडिट्रेनियन इंडियन सी रूट है, फिर Cape of Good Hope sea route है, तो इस तरह से जो ये सी रूट्स हैं इनके बारे में भी आप करेंगे। Next is discuss how Suez Canal and Panama Canal serve as major gateways of sorry of commerce for both the eastern and the western world. क्योंकि uh, हाँ, जो ये स्वेज और पनामा नहर हैं, किस तरह से ये जो एक गेटवे का काम करते हैं ईस्टर्न और वेस्टर्न वर्ल्ड, यानी पूर्वी देश और पश्चिमी जो दुनिया है उसको कैसे जोड़ते हैं। तो अगर आपको इनकी लोकेशन अच्छे से पता है तो आप बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि किस तरह से ये ईस्ट और वेस्ट को जोड़ने का काम करते हैं ये दोनों वाटरवेज। और इसमें जो लास्ट है टॉपिक वो है discuss how the modern communication system had have made the concept of global village a reality. तो मतलब आ, इसमें आप जो भी, क्योंकि इसमें क्वेश्चन ये भी है कि explain any two modern communication systems which are prevalent in the world today, ऐसे कुछ कि आज के समय में कौन-कौन से ऐसे कम्युनिकेशन हैं, सिस्टम्स हैं जो कि बहुत, जिसकी वजह से कि पूरा विश्व जो है वो एक ग्लोबल विलेज हम मान सकते हैं। तो इसमें जो भी कम्युनिकेशन के हैं, जैसे हमारा इंटरनेट है और ये, तो ये सब का आप इसमें आंसर कर सकते हैं कि किस तरह से कम्युनिकेशन पूरी दुनिया को एक फॉर्म में एक विलेज, ग्लोबल विलेज के का जो कंसेप्ट था वो उसने सच कर दिखाया है या सच करने की क्षमता है उसमें। तो ये आप इसमें एक्सप्लेन करेंगे। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो है चैप्टर या नेक्स्ट टॉपिक इंटरनेशनल ट्रेड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का पहला टॉपिक है define international trade and discuss how it impacts various countries. तो सबसे पहला ही टॉपिक है कि इंटरनेशनल ट्रेड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या होता है, इसको डिफाइन करो और इसका प्रभाव बताइए कि अलग-अलग देशों पे इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो एक जनरल सा क्वेश्चन है कि define international trade and describe how it impacts various countries. Next is describe the basis of international trade. तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के जो आधार हैं, बेसिस, वो आपको करने हैं। तो जो बेसिस हैं डिफरेंस इन नेचुरल रिसोर्सेज या नेशनल रिसोर्सेज, यानी कि जो संसाधनों की भिन्नता है, फिर पॉपुलेशन फैक्टर है कि जनसंख्या का जो साइज़ है वहाँ पे क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन कैसी है, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कैसी है। फिर उसके बाद है स्टेज ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, यानी कि वहाँ पे आर्थिक विकास की क्या अवस्था, अवस्था है। इसके साथ साथ वहाँ पे ट्रांसपोर्ट जो है वो कैसा है। तो ये सब चीज़ें जो हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का आधार बनती हैं कि वहाँ क्या कौन-कौन से खनिज संसाधन उपलब्ध हैं, कैसी जलवायु है और सांस्कृतिक कारक क्या क्या, कैसी वहाँ पे की संस्कृति है, उस आधार पे जो ये सब जो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार। उसके बाद है discuss types of and aspects of international trade. तो टाइप्स जो हैं इंटरनेशनल ट्रेड के, तो दो टाइप्स होते हैं, बाइलेटरल एंड मल्टीलेटरल, यानी कि द्विपार्श्विक और बहुपार्श्विक। तो इसके बारे में आप कर लेंगे। Next is aspects, other aspects में आप uh, जो है uh, कि व्यापार की क्या दिशा है, किस uh, क्या वॉल्यूम ऑफ ट्रेड क्या होता है, और इसके साथ साथ जो इससे संबंधित जो भी मतलब टर्म्स हैं वो सब आप इसमें करेंगे। और इसके बाद है explain the term dumping, trade liberalisation and globalisation. तो उदारीकरण, वैश्वीकरण ये क्या होता है, और डंपिंग जो है, डंपिंग यानी कि कोई भी वस्तु जो है वो डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट रेट्स में जो कमोडिटी उसका प्राइस अलग है, तो that is called dumping, यानी the practice of selling a commodity in two countries at a price that differ for reasons not related to costs is called dumping, right. यानी कि जिसमें देश, जिसमें रीज़न ये नहीं होता है कि कॉस्ट ज़्यादा है या कम है, पर एक ही कमोडिटी एक देश में किसी और रेट पे और दूसरे देश में किसी और रेट पे अगर किसी और प्राइस पे अगर बिक रही है तो इसको ही डंपिंग कहा जाता है। Next is discuss the impact of W T O on current global trade. तो डब्ल्यू टी ओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन, इसको आप अच्छे से कर लीजिए। तो विश्व व्यापार संगठन का जो है ये ग्लोबल ट्रेड पे क्या प्रभाव है, तो ये भी N C E R T book में बहुत अच्छे से इसका एक्सप्लेनेशन है कि आ, मतलब किस तरह से जो इसमें जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो बेनिफिटेड हैं और जो आ, जो पिछड़े बैकवर्ड कंट्रीज़ हैं तो उन उनको इतना इसमें आ, मतलब अधिक लाभ नहीं है। और फ्री ट्रेड, इकोनॉमिक ग्लोबलाइजेशन, ये सब जो टर्म्स हैं ये आप इसमें कर लेंगे। Next is evaluate how international trade can be detrimental to some nation. हाँ, कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो आ, आपको ये मतलब एक्सप्लेन करना है कि, तो यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना है कि किस तरह से इंटरनेशनल ट्रेड कुछ देशों के लिए जो है वो आ, मतलब उन आ, के लिए लाभदायक नहीं है या उनके लिए हानिकारक है। तो इसमें यही है कि जो पिछड़े देश हैं वहाँ पे कई इन्वायरमेंटल इश्यूज़ इससे क्रिएट हुए क्योंकि उनके पास सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं और उनका वो आ, मतलब अधिक अर्निंग के लिए, ज़्यादा अर्निंग के लिए वो उसको बहुत ही एक्सेसिवली एक्सप्लॉइट करते हैं, बहुत अधिक अपने प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करते हैं। तो ये सब जो हैं वो आ, कई इन्वायरमेंटल इश्यूज़ भी क्रिएट करते हैं। तो ये सब इसमें ये यही ये इस चीज़ की एक्सप्लेनेशन होगी। और जो इसका लास्ट टॉपिक है वो है analyse how sea ports acts as chief gateways of international trade. ये तो आ, मतलब एक बिल्कुल जनरल सा क्वेश्चन है कि जो हमारे पोर्ट्स होते हैं यानी कि जो पत्तन है वो आ, उनको अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का क्या कहा जाता है, गेटवे कहा जाता है, क्योंकि जो मेजर हमारे इंटरनेशनल ट्रेड है वो सी रूट से होता है, due to lesser cost, due to मतलब उसकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और ये सब की वजह से तो इसीलिए पोर्ट्स जो हैं वो बहुत एक उनका चीफ रोल होता है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में। तो इसका आप इसमें एक्सप्लेनेशन देंगे। और इसके साथ ही ये बुक वन जो है वो यहीं पे कंप्लीट है। और अब जो नेक्स्ट का जो है, नेक्स्ट बुक जो है वो मैं इसी वीडियो का जो पार्ट टू है उसमें एक्सप्लेन करूँगी। तो आप इस सिलेबस के अकॉर्डिंग आई होप कि आप ये सारा सिलेबस जो है वो अच्छे से रिवाइज़ कर लेंगे। Thank you.